दोस्तों, आपने चार्ली चैपलिन को तो ज़रूर देखा होगा, जो पुरानी फ़िल्मों में रहा करते थे। पुराने ज़माने में फ़िल्में जो आया करती थी, उसके बारे में भी मैं बता देना चाहता हूँ। उस ज़माने में फ़िल्मों में आवाज़ नहीं हुआ करती थी, तो बिना आवाज़ के ही कलाकारों को अपनी कलाकारी से लोगों का मन बहलाना होता था, यानी कि लोगों को एंटरटेनमेंट करना होता था। बहुत ही कठिन काम था दोस्तों उस दौर में लोगों का एंटरटेनमेंट करना बिना बोले, सिर्फ अपने शरीर की एक्टिविटी से। तो उस दौर में एक महान हास्य कलाकार हुए थे जिनका नाम था चार्ली चैपलिन, जिनकी नकल न जाने कितने एक्ट्रेस और पूरी दुनिया के जो कॉमेडी कलाकार बने हैं उन्होंने की है। बहुत सारे लोगों ने, हमारे देश के भी न जाने कितने एक्टरों ने उनकी कॉपी की और फिर अपनी फिल्मों में उस तरीके को उतारा। दोस्तों, चार्ली चैपलिन की आज यहाँ पर कहानी हम जानने वाले हैं, जो कि महान कॉमेडियन थे और जब इनकी मौत हो जाती है, जब इन इनके शव को दफना दिया जाता है, तो दोस्तों दो चोरों ने इनके शव को चुराकर 6 लाख डॉलर की डिमांड की थी कि 6 लाख डॉलर दो और इनके शव को ले जाओ, यानी कि मरने के बाद कब्र में भी इनको शांति से नहीं रहने दिया गया था। तो इनकी पूरी कहानी यहाँ पर जानने वाले हैं, आखिर क्या हुआ था इनके जीवन में, किस तरह से एक्टर बने, कितनी मुसीबतों का सामना करना पड़ा और कैसे जाकर कामयाबी तक पहुँचे और अंत में इनकी लाश को भी चुरा लिया गया था। पूरी कहानी आज हम यहाँ पर इस वीडियो के अंदर जानने वाले हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग यह वीडियो होने वाला है, इसको पूरा जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूं सुदेश कुमार और फिल्मी कहानी चैनल में आपका स्वागत है। चार्ली चैपलिन ये भले ही विदेशी कलाकार थे, मगर भारत में भी इनके करोड़ों में फैन थे, यानी कि करोड़ों लोग चाहने वाले भारत के अंदर भी थे। दोस्तों, चार्ली चैपलिन बिना कुछ बोले ही सिर्फ अपने चेहरे से लोगों को हंसाया करते थे। जो भी हमारी एक्टिंग होती है बिना बोले, वो कहीं भी नहीं रुक सकती है, यानी कि उस एक्टिंग को, उस फिल्म को कोई भी सरहद, कोई भी बंदिश नहीं रोक सकती है। दोस्तों, वह हर जगह पर जा सकती है, क्योंकि पुराने ज़माने में फिल्मों को डब भी नहीं किया जाता था। जैसे आज हिंदी की फिल्मों को इंग्लिश में डब कर देते हैं, अंग्रेजी की फिल्मों में फिल्मों को हिंदी में डब कर देते हैं, तो अब हम देख पाते हैं। लेकिन उस ज़माने में डब का सिस्टम नहीं था, तो जो बिना बोलने वाली फिल्में होती थी वो हर देश में देखी जाती थी, क्योंकि हर इंसान बॉडी लैंग्वेज को समझता है और हंसने लगता था। तो दोस्तों, यहाँ पर चार्ली चैपलिन बिना कुछ बोले ही सिर्फ अपने चेहरे से ही लोगों को गदगद किया करते थे। वैसे ज़्यादातर लोगों तो उनके असली चेहरे से भी अनजान होंगे। दोस्तों, चार्ली चैपलिन का आपने देखा होगा चेहरा, हैट, लंबा हैट और छोटी सी मक्खी मूछें और सफ़ेद पाउडर में पुता हुआ उनका चेहरा, लेकिन असली चेहरा आपने भी कभी नहीं देखा होगा। आपको यहाँ पर आज हम असली चेहरा उनका दिखाते हैं। जो ये आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये उनका असली चेहरा था। बहुत ही स्मार्ट, बहुत ही खूबसूरत थे।
लंदन में अठारह सौ नवासी को वह पैदा हुए थे। लंदन के अंदर 1889 जो सन था उसमें उनका जन्म हुआ और सर चार्ल्स स्पेंसर चैपलिन उनका असली नाम था और लेकिन दुनिया उनको चार्ली चैपलिन के नाम से ही आगे जानने लगी थी, नाम उनका और था। अब यहाँ पर उनके पिता चार्ल्स चैपलिन और माँ का नाम था हन्ना हिल, दोनों ही अभिनय किया करते थे दोस्तों। और जब दोनों ही अभिनय अभिनय किया करते थे तो यह खून का ही फर्क था जो चार्ली चैपलिन के खून में भी अपने माँ बाप का खून उतर आया था और वह भी अभिनय के बहुत ही ज़्यादा दीवाने थे। दोस्तों यहाँ पर उनको देख करके चार्ली चैपलिन भी अभिनेता बनना चाहते थे क्योंकि उनके खून में बाय डिफ़ॉल्ट एक्टिंग आ चुकी थी, क्योंकि परंपरागत जो पूर्वजों का खून होता है, जो उनकी आदतें होती हैं, उनका काम होता है, वह औलादों में आ ही जाया करता है। एक्टर तो वो बनना चाहते थे, लेकिन मगर दोस्तों बचपन से ही उनको दर्दनाक जीवन मिला। उनका जीवन दर्दों से गुजरा था। पिता बहुत ज़्यादा शराब पिया करते थे और शराब के इतने ज़्यादा लती होने के कारण वह बीमार पड़कर वह बचपन में ही चार्ली चैपलिन को छोड़कर चले जाते हैं। जब चार्ली चैपलिन छोटे से थे तो उनकी पिता की मौत हो जाती है। उसके बाद जब पिता की मौत हो जाती है तो दोस्तों उसके बाद उनकी माँ भी पागल हो जाती हैं और जैसे उनकी माँ पागल होती हैं तो उनको पागल खाने में भर्ती करवाना पड़ गया था। उसके बाद चार्ली चैपलिन जो कि छः सात साल के अकेले रह जाते हैं, माँ बाप दोनों बिछड़ चुके थे। चार्ली को दो वक्त की रोटी के लिए भी आठ साल की उम्र से ही अखबार बेचने से लेकर हर छोटे मोटे काम करने पड़ गए थे, क्योंकि पेट का सवाल होता है, इस दुनिया में कुछ भी मुफ्त नहीं मिलता, हर चीज़ कमाई जाती है, फ्री में कुछ भी नहीं मिलता। अब चार्ली जब आठ साल के थे तो वह छोटे मोटे काम करके अखबार बेच करके अपना भरण पोषण करने लगे थे। दोस्तों जब वह चौदह साल के हुए तो चौदह साल की उम्र में उनको एक नाटक मिलता है, पहला पहला नाटक। तो चौदह साल की उम्र में उनको एक पहला नाटक मिला, उन्होंने अपना पहला नाटक किया और पहले ही नाटक से वो छा गए थे। उसके बाद उन्होंने कभी भी पीछे मुड़कर अपनी ज़िंदगी में नहीं देखा। जो पहला नाटक था वह प्रसिद्ध हो गया और फिर अब वह अपनी दौड़ में भागने लगे थे। चार्ली खुद के जीवन में इतने दुखी थे तो वह हमेशा से ही दुनिया को हंसाना चाहते थे। वह कहते थे कि दुखी तो इस संसार में मैं ही बहुत हूँ, मैंने ही आंसू बहुत बहाए हैं, तो लोगों को तो कम से कम एक मुस्कान दी जाए, हंसाया जाए, उनके चेहरे पर एक चमक लाई जाए। तो इस कहावत में वह ज़्यादा विश्वास रखते थे। अब दोस्तों वह लोगों को हंसाना चाहते थे और फिर इसी वजह से उन्होंने कॉमेडियन बनने का फैसला ले लिया कि मैं ऐसा कॉमेडियन कलाकार बनूंगा कि लोग मुझे देखते ही हंसने लगा करेंगे। अब आपको उनकी छोटी नकली मूछों और अजीब से मेकअप का राज भी यहाँ पर हम बताते हैं कि आखिर मूछ और मेकअप के पीछे राज क्या था। चार्ली ने जब कॉमेडियन बनने का फैसला लिया तो वह अपना लुक ऐसा रखना चाहते थे कि लोग उनको सिर्फ देखते ही हंसने लगे।
दोस्तों, अब कई मेकअप ट्राई किए लेकिन उनको मज़ा नहीं आया। मेकअप करके देख रहे थे कि कैसे मेकअप में लोग मुझे देख करके हंसेंगे, तो बहुत सारे तरीके के मेकअप किए लेकिन उनको मज़ा नहीं आ रहा था। कोई भी उनके चेहरे पर फिट नहीं बैठ रहा था जिससे लोगों को हंसी आए। आखिर में उन्होंने सफ़ेद रंग का मेकअप अपने पूरे मुंह पर ऐसे ही पोत लिया और अपना ये लुक उनको और पूरी दुनिया को बहुत ज़्यादा पसंद आया। वह इस मेकअप से ही फिर आगे अपने जीवन में सफ़र करने लगे थे। चार्ली छोटी नकली मूछें लगाया करते थे। इसकी वजह थी कि लोगों को बिना बोले ही हंसी आए छोटी मूछें देख करके। सिर्फ अपने चेहरे के हाव भाव से ही उनको लोगों को हंसाना होता था, यानी कि चेहरे को इधर से उधर करना, इसलिए लोगों को हंसाना होता था। तो ऐसे में उनकी जो छोटी मूछें होती थी उनके चेहरे को जोकर जैसा बना दिया करती थी और उनके चेहरे के हाव भाव भी मूछ की वजह से छिपते नहीं थे। दोस्तों, चेहरे पर ज़्यादा बड़ी दाढ़ी, ज़्यादा बड़ी मूछें अगर आ जाती हैं तो चेहरे के बहुत सारे हाव भाव छुप जाया करते हैं बालों के अंदर। तो जब उन्होंने मूछें लगाई तो मूछें तो बहुत छोटी सी थी, मक्खी मूछ थी, उसकी वजह से मूछ भी लग गई, उससे कॉमेडियन लुक भी आ गया। और जब वह अपने हाव भाव प्रस्तुत करता लोगों के सामने तो वह दाढ़ी मूछों में छुपा भी नहीं करते थे। तो इसलिए इनका यहाँ पर काम बन जाता है और अब इसी चेहरे के साथ ये दुनिया के सामने आ जाते हैं। बहुत छोटी उम्र में चार्ली अमेरिका चले गए थे दोस्तों, लेकिन अमेरिका ने कभी उन्हें नागरिकता नहीं दी और चार्ली कम्युनिस्ट विचारधारा के थे तो अमेरिका उन्हें शक की निगाहों से देखा करता था, क्योंकि कम्युनिस्ट पार्टी के ज़्यादा समर्थक थे तो अमेरिका इनको शक की निगाह से देखता था। दोस्तों, उन्नीस सौ बावन में अमेरिका ने इनको ज़बरदस्ती देश से निकाल दिया था। चार्ली को सारी उम्र अमेरिका से निकाले जाने का गम रहा था। कई इंटरव्यूज में उन्होंने बताया कि अमेरिका से निकलने के बाद मेरा बहुत मन हुआ, लेकिन अमेरिका ने मुझे एक्सेप्ट नहीं किया। उन्नीस सौ बावन के बाद वो सिर्फ एक बार अमेरिका गए थे अपने पूरे जीवन काल में, उसके बाद वह अमेरिका कभी भी नहीं गए। दोस्तों, क्या आपको पता है चार्ली गांधी जी को भी बहुत मानते थे। एक बार उनको पता चला कि गांधी जी लंदन आए हुए हैं तो उनसे मिलने के लिए वह वहीं पर पहुंच जाते हैं। गांधी जी से मुलाकात के वक्त उनको सूझा ही नहीं कि वो क्या बोले। वो इतने खुश थे क्योंकि वह उनके बहुत बड़े फैन थे। फिर अचानक उन्होंने गांधी जी से पूछा कि आप मशीनों का विरोध क्यों करते हैं, जबकि मशीनें तो हमारा काम आसान बनाती हैं। जबकि उस समय जो गांधी जी थे वह स्वराज स्वदेशी चीज़ों की तरफ ज़्यादा बल दे रहे थे, तो इसी को लेकर उन्होंने सवाल पूछ लिया था कि आप मशीनों का विरोध क्यों करते हैं। तो गांधी जी बोले कि मशीनों ने हमें अंग्रेजों का और ज़्यादा गुलाम बना दिया, इसलिए हम स्वदेशी और स्वराज की बात करते हैं। हमें अपनी जीवन शैली बचानी है, जो हमारी भारतीयता है उसको हमें बचाना है। गांधी जी की मुलाकात को चार्ली ने अपनी आत्मकथा में भी बताया था दोस्तों।
अब चार्ली के निजी जीवन के बारे में यहाँ पर चर्चा करते हैं कि उनकी ज़िंदगी में क्या था और कैसा उनका परिवार था, कौन-कौन लोग थे। दोस्तों, उन्होंने चार शादियां की थी, चारों बीवियों से उनको 11 बच्चे हुए थे। अब यहाँ पर उनके फिल्मी कैरियर के ऊपर भी प्रकाश डाल लेते हैं। वैसे तो उन्होंने कई फिल्में की और कुछ जो फिल्में थी वो यादगार हैं, जो सुपरहिट रही और लोगों के जहनों दिमाग में भी हैं। उनके नाम मैं यहाँ पर लेना चाहूँगा। जैसे 1921 में एक फिल्म आई थी जिसका नाम था the kid, और 1923 में आई थी एक ए वोमेन ऑफ पेरिस, 1925 में आई थी गोल्ड रश, 1928 में आई थी the circus, और 1931 में आई थी सिटी लाइट, और 1940 में आई थी the dictator. ये फिल्में आपको भी ज़रूर देखनी चाहिए, जो कि चार्ली चैपलिन की बहुत ही एक तरह से गोल्डन फिल्में थी। बहुत ही अच्छी तरह से लोगों को इनमें इन्होंने हंसाया था। अब यहाँ पर दोस्तों चार्ली साहब की मौत की चर्चा कर लेते हैं, उनकी मौत किस तरह से हुई। चार्ली अपने अंतिम दिनों में स्विट्जरलैंड में बस गए थे जाकर के, और वहीं पर उनके बच्चे थे। और पूरी दुनिया को हंसाने वाला ये अभिनेता खुद दिल की गंभीर बीमारी से ग्रस्त हो गया था। और दोस्तों उनकी हालत दिन पर दिन बिगड़ती ही जा रही थी, दिल के मरीज जो बन चुके थे। और एक समय ऐसा आया कि उनको अब दिखना भी बंद हो गया और कुछ समय के बाद उनको सुनना भी बंद हो गया था। दोस्तों अब वह व्हीलचेयर पर रहने लगे थे और कुछ दिनों के बाद तो अब ऑक्सीजन भी, ऑक्सीजन मास्क भी उनके ऊपर लगाया गया, यानी कि ऑक्सीजन जो सिलेंडर होता है उससे उनके दिन कट रहे थे, ऑक्सीजन सिलेंडर साइड में लगाकर रखना पड़ता था। और अंततः दोस्तों 25 दिसंबर आता है। 25 दिसंबर को क्रिसमस का टाइम होता है, सभी लोग क्रिसमस मनाने की तैयारी कर रहे थे, उनके बेटे बहू भी सभी क्रिसमस मना रहे थे। और 25 दिसंबर 1977 को क्रिसमस वाले दिन ही उनको एक के बाद एक कई हार्ट अटैक आए और दोस्तों इन हार्ट अटैक को वह झेल नहीं पाए और उनकी वहीं पर मौत हो जाती है। उसके बाद दोस्तों उनकी मौत के तीन महीने बाद 1 मार्च 1978 को उनका शव दो चोरों ने उनकी कब्र से चोरी कर लिया था। और दोस्तों चोर उनकी लाश के बदले 6 लाख डॉलर मांग रहे थे कि हमें 6 लाख डॉलर दो और चार्ली चैपलिन की लाश को वापस ले जाओ। तो काफ़ी कोशिशों के बाद 16 मार्च को पुलिस ने उन दो चोरों को काफ़ी मशक्कत के बाद पकड़ लिया और चार्ली चैपलिन की लाश को अपने कब्जे में लेकर उनको दोबारा से दफनाया गया। दोस्तों तब जाकर चार्ली को एक तरह से इस दुनिया से मुक्ति मिली, वरना मरते दम तक भी लोगों ने उनका पीछा किया। यानी कि ज़िंदगी में इतना दुख था इन एक्टर के जीवन में जो कि सबको हंसाया करते थे। बचपन में इनके माँ बाप थे, खूब हंसी खुशी परिवार था, खुद एक्टर बनना चाहते थे, माँ बाप एक्टर थे, लेकिन एक्टर बनने की जो ख्वाहिश थी वह दिल में रह गई। पिता दारू पीने लगे, शराब पीने लगे, उससे पिता की मौत हो गई। पिता की मौत की गम में इनकी माँ पागल हो गई।
माँ को पागल खाने में छोड़ना पड़ा और आठ साल की उम्र में अखबार बेच करके छोटे मोटे काम करके अपना पेट भरा। उसके बाद दोस्तों किस्मत की इतनी चमकी कि इनका एक नाटक फ़ेमस हो गया जब ये चौदह साल की उम्र में थे। उसके बाद ये फ़िल्मों में आ गए और अपनी ज़िंदगी को शान से जिया। लेकिन मरते समय भी दो चोरों ने इनकी लाश को उखाड़ा। छः लाख डॉलर में वापस लौटाने के लिए कहा था। यानी कि शुरुआत में भी दुख, लास्ट में भी दुख। बीच में कुछ समय के लिए इन्होंने प्रसिद्धि को हासिल किया था। तो ये जीवन है, ये ग्राफ की तरह ऊपर नीचे होता रहता है। कभी पॉपुलैरिटी, कभी सुख, कभी दुख, कभी गरीबी, कभी अमीरी, ये सब जीवन में चलता रहता है और ये दोनों चीज़ें जीवन का पहलू होती हैं। एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, कभी हेड आता है, कभी टेल आता है। इसी तरह से हमारा जीवन है, कभी दुख, कभी सुख, कभी कभी गरीबी, कभी अमीरी। तो चार्ली चैपलिन के जीवन के बारे में आज हमने यहाँ पे जाना, जो कि दुनिया को हंसाते थे, लेकिन उनके जीवन में बहुत सारे गम थे और उन्होंने अपने जीवन को गम के हिसाब से जिया, लेकिन लोगों के चेहरों पर उन्होंने हमेशा मुस्कान लाई। आप इनकी फिल्म देखिएगा ज़रूर, यूट्यूब पर चार्ली चैपलिन आप सर्च करोगे तो बहुत ही अच्छी तरह से बिना बोले ही यह लोगों को कॉमेडी से हंसाया करते थे। इनकी इतनी अच्छी कॉमेडी थी कि देश के और विदेशों के बड़े बड़े एक्टर जो सुपरस्टार हुए हैं वो इनकी कॉपी किया करते थे। ये सबके ग्रैंडफादर हुआ करते थे दोस्तों। इनके बाद हुए थे मिस्टर बीन, उनको भी आपने देखा होगा। मिस्टर बीन ने भी इसी तरह से बिना बोले लोगों को हंसाया था, उनका पेट तक दुखा दिया था। ये दो कलाकार वर्ल्ड के अंदर वर्ल्ड फेमस हुए हैं दोस्तों, जिनको सारी दुनिया प्यार करती थी। यहाँ पर आज हमने जाना चार्ली चैपलिन के जीवन के बारे में, और आपको इनकी कौन सी फिल्म अच्छी लगती थी वह भी आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। हमारा यह प्रोग्राम आपको कैसा लगता है इसके बारे में भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, जिससे कि हम और ज़्यादा उत्साहित होकर यहाँ पर और अच्छे अच्छे प्रोग्राम लेकर आएँ आप लोगों के समक्ष, और हम इसी तरह से जानकारी यहाँ पर लाते रहें। अगला प्रोग्राम बहुत जल्दी फिर से लेकर आऊँगा किसी दूसरे कलाकार के ऊपर, उसके जीवन के बारे में। तब तक आप खुश रहें और देखते रहें हमारे चैनल फिल्मी कहानियाँ को। जय हिंद, जय भारत।